तेरा क्या होगा कालिया?
अब तेरा क्या होगा कालिया, ये डायलॉग सुनकर तो आप समझ ही गए होंगे कि आज हम आपको किसके बारे में बताने वाले हैं। जी हाँ, शोले का वो गब्बर जिसके द्वारा बोला गया हर एक डायलॉग आज भी बच्चा बच्चा जानता है, जिन्होंने अपने द्वारा निभाए गए गब्बर के किरदार को हमेशा के लिए अमर कर दिया था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं गब्बर यानी कि अमजद खान साहब की, जो भले ही आज हमारे बीच ना हो, लेकिन आज भी उनके द्वारा बोला गया हर एक डायलॉग, उनका वो गब्बर वाला अंदाज हर किसी को उनकी याद दिलाता है। यही वजह है कि बेशक उन्होंने इस फिल्म में विलेन का किरदार निभाया था, लेकिन दर्शकों के दिलों में आज भी उनके लिए किसी हीरो से कम जगह नहीं है। लेकिन आज हम आपको उनके बारे में नहीं बल्कि उनकी संपत्ति के बारे में बताने वाले हैं कि आखिरकार अमजद खान साहब ने अपने मरने के बाद अपने बच्चों और परिवार के लिए क्या कुछ छोड़ा है और आज अमजद खान कितनी संपत्ति के मालिक थे। तो चलिए जानते हैं हमारी इस वीडियो के जरिए। हिंदी सिनेमा में Gabbar Singh के नाम से प्रसिद्ध अभिनेता अमजद खान का जन्म 12 नवंबर 1946 को पेशावर में हुआ था, जिनके जन्म के कुछ महीनों बाद ही इनके माता-पिता मुंबई आ गए थे। इन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई सेंट एंड्रयूज हाई स्कूल से की थी और बाद में R D and S H National College and Science College से इन्होंने अपनी ग्रेजुएशन पूरी की। अगर बात करें इनके अभिनय करियर की तो इन्होंने साल उन्नीस सौ सत्तावन में फिल्म अब दिल्ली दूर नहीं में एक बाल कलाकार के रूप में काम किया था। इन्होंने अपने पिता जयंत के साथ कई फिल्मों में बाल कलाकार के रूप में काम किया और बाल कलाकार के रूप में अपने करियर को जारी रखा, जिसके बाद इन्होंने पहली बार साल उन्नीस सौ तिहत्तर में फिल्म हिंदुस्तान की कसम में एक मुख्य अभिनेता के तौर पर काम किया था। इस फिल्म में इन्होंने बहुत ही अच्छा प्रदर्शन किया था और ये फिल्म सफल साबित हुई थी। इस फिल्म में इनके शानदार प्रदर्शन के कारण ही इन्हें बहुत सी फिल्मों के ऑफर मिलने लगे, जिनमें इन्होंने एक के बाद एक सुपरहिट फिल्मों में काम किया, जिनमें याराना, कुर्बानी, धर्म कांटा और शोले जैसी सुपरहिट फिल्में शामिल थीं। लेकिन आज भी इन्हें शोले के गब्बर के तौर पर जाना जाता है। इस फिल्म में इन्होंने इतनी बखूबी से अपने किरदार को निभाया था कि उनका ये किरदार हमेशा के लिए अमर हो चुका है। इन्हें आखिरी बार साल उन्नीस सौ सड़सठ में फिल्म सौतेले भाई में ठाकुर नारायण दास का किरदार निभाते हुए देखा गया था। इस फिल्म के रिलीज के कुछ ही साल पहले दिल का दौरा पड़ने से इनकी मृत्यु हो गई थी। हालांकि आज ये हमारे बीच नहीं है, पर आज भी लोग इन्हें इनके किरदारों के रूप में ही याद करते हैं।
लेकिन अगर बात करें इस दमदार कलाकार की संपत्ति के बारे में तो आपको बता दें कि अमजद खान ने अपने करियर में अपनी मेहनत के दम पर करीब 50 करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी बनाई थी, जिनमें इन्हें उस दौर में एक फिल्म के लिए 40 से 50 लाख रुपए दिए जाते थे, जो उस समय की काफी बड़ी रकम मानी जाती थी। इसके अलावा अमजद खान कई ब्रांड्स को एंडोर्स भी कर चुके थे, इसके लिए भी इन्हें काफी अच्छी रकम मिलती थी। वहीं बात करें इनके घर की तो आपको बता दें कि इनका मुंबई स्थित आलीशान घर है, जिसकी कीमत 10 करोड़ रुपए बताई जाती है। इसके अलावा इनका एक फार्म हाउस भी है, जिसकी कीमत करोड़ों में है, जिनमें आज इनके बेटे शाहदाब खान और सीमाब खान उनकी पत्नी रहती हैं। यूं तो अमजद खान को कारों का कोई ज्यादा शौक नहीं था, लेकिन फिर भी उनके पास मर्सिडीज और ऑडी जैसी कारें थीं, जो आज भी उनके गैरेज में उनकी यादों के साथ रखी हुई हैं। तो दोस्तों, आपको हिंदी सिनेमा जगत के दिग्गज कलाकार अमजद खान की संपत्ति से रूबरू होकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।